दो ध्रुवीयता का अंत द एंड ऑफ़ bipolarity यह एक बहुत विस्तृत विषय है और एक तरीके से कहना चाहिए कि ये आज का विषय भी है। आज का इसलिए क्योंकि जिस काल की हम पढ़ाई करेंगे, जिस काल का हम अध्ययन करेंगे इस अध्याय के अंतर्गत, उस काल की घटनाओं का असर आज भी विश्व इतिहास में, विश्व की राजनीति में, विश्व की कूटनीति में पड़ रहा है और अनेक वर्षों तक पड़ता रहेगा। इससे पहले कि हम इन शब्दों को समझें कि bipolarity क्या है, दो ध्रुवीय क्या हैं, आदि आदि ये ज़रूरी है कि हम एक बार विश्व के नक्शे को बहुत अच्छी तरह समझ लें, क्योंकि इनमें बहुत से कुछ ऐसे देशों के नाम बारंबार आएँगे जिनकी स्थिति, भौगोलिक स्थिति हमको आपको जानना बहुत ज़रूरी है यदि तत्कालीन राजनीति को हमको सही समझना है तो। उसके साथ ही इस नक्शे में, उस मैप में कुछ नए राज्यों के नाम भी आएँगे जिसको आपको गौर से देखना है, समझना है। तो हम चलिए आज शुरुआत करते हैं। सबसे पहले विश्व के नक्शे पर एक नज़र, सतही नज़र नहीं, पैनी नज़र की ज़रूरत है ताकि हम समझ पाएँ कि कौन से देश कहाँ स्थित है और उस देश की जो लोकेशन है वो अन्य संबंधित देशों से कितनी दूर है। उदाहरण के लिए भारत के पड़ोस में पाकिस्तान है, तो भारत पाकिस्तान संबंधों की कड़ुआहट की जब हम चर्चा करते हैं तो समझ सकते हैं कि ये पड़ोसी देश हैं, शायद इनकी सीमाएँ साथ साथ जुड़ी। लेकिन ऐसे कई उदाहरण भी हैं जहां पर बहुत दूर रहते हुए भी शायद उतनी ही कड़ुआहट, बल्कि उससे ज़्यादा कड़ुआहट उन देशों के बीच में इस काल में थी। तो कहीं हम ऐसा गलत ना समझ बैठें कि क्या ये दोनों देश भी भारत पाकिस्तान जैसे पड़ोसी हैं जिनकी सीमाएं कॉमन हो। नहीं, इसलिए हमारे लिए सबसे पहले नक्शे में, विश्व के नक्शे में विभिन्न संबंधित देशों की स्थिति को जानना अत्यावश्यक है। सबसे पहले हम देखें कि इसमें एक बहुत बड़ा देश दिखाई दे रहा है जो यूरोप और एशिया दोनों को कवर कर रहा है, दोनों के साथ। और उस देश का नाम है सोवियत संघ। आप देखिए, सोवियत संघ की सीमा जो एक तरीके से एक अलग पीले रंग के उसमें है, वह केसरिया रंग, पीला रंग जैसा भी बोलें, उसमें जो पूरा विश्व एक तरफ और रूस जिसको हम सोवियत संघ कहते हैं वह एक तरफ, कितना बड़ा दिखाई दे रहा है। और सोवियत संघ जो है वह समुद्रों से कहाँ कहाँ जुड़ा हुआ है, क्योंकि इस काल की राजनीति की बात करते समय इनकी समुद्री सीमाओं का जिक्र बारंबार आएगा। तो हम बहुत गौर से देखें सोवियत संघ का विस्तार कितना ज़्यादा है। भारत के ठीक ऊपर नेपाल है, नेपाल से ऊपर चीन है पीले रंग में, चीन के ऊपर मंगोलिया है जो हरे रंग में है, और मंगोलिया के ऊपर सोवियत संघ जो फेडरेशन लिखा हुआ है, रशियन फेडरेशन। ये उस काल का नक्शा है, तो रशियन फेडरेशन। उसके बाद आप देखते हैं कि यदि हम थोड़ा पूर्व की ओर जाएं तो वहाँ जापान भी है जो एक अलग रंग में दिया हुआ है, गुलाबी रंग में है, बहुत छोटे से द्वीपीय राष्ट्र है जापान, गुलाबी रंग में। तो ये तो हुआ एशिया से संबंधित नक्शा। मुख्य पात्र जो हमारे इस अध्याय के इस नक्शे में जिस पे मैंने बात की है अभी तक, उसके मुख्य पात्र हैं सोवियत फेडरेशन। अब हम पश्चिम की ओर थोड़ा आए, यानी फेडरेशन के पश्चिम की ओर, तो आप देखेंगे कि एक घोड़े जैसा मुंह बना हुआ हरे और केसरिया रंग में, बीच में उसमें पीला रंग है, यह एक नक्शा है, यह भी एक हिस्सा है, भौगोलिक हिस्सा। इनको स्कैंडिनेवियन कंट्री कहते हैं। क्या कहते हैं? स्कैंडिनेवियन कंट्री। तो इस प्रकार इस नक्शे में हम देखते हैं कि स्कैंडिनेवियन कंट्री का जो मुंह है वो एक तरीके से घोड़े जैसा है, और इसीलिए इस क्षेत्र को the horse shoe of Europe भी कहते हैं, क्योंकि वह घोड़े जैसा है, घोड़े के शू जैसा, हॉर्स शू। इसके ठीक नीचे आप थोड़ा देखिए तो बहुत छोटे-छोटे अनेक देश हैं और उन्हीं में से लगा हुआ एक देश जो गुलाबी रंग में है वह है इंग्लैंड।
जिसे ग्रेट ब्रिटेन भी कह सकते हैं, इंग्लैंड भी कहते हैं, यूके भी कहते हैं। ये तीनों नाम के थोड़े अलग अलग अर्थ हैं। Great Britain, United Kingdom, UK और इंग्लैंड, इनमें थोड़ा सा अंतर है जिसको हम बाद में समझेंगे। फिलहाल हम इतना जान जाएं कि इंग्लैंड कहाँ पर स्थित है, इसको देख लें अच्छी तरह। और इंग्लैंड जो है वह जो यूरोप की जो भूमि है, मुख्य भूमि, उससे थोड़ी दूरी पर है, बीच में समुद्र है, जिसे हम एक हिस्सा समुद्र का एक कहते हैं इंग्लिश चैनल। इंग्लिश चैनल जिसको तैर के बहुत सारे तैराकों ने विश्व रिकॉर्ड बनाया है, क्योंकि वहाँ पर इंग्लिश चैनल को क्रॉस करना एक बहुत कठिन काम माना जाता है, लेकिन बहुत से तैराकों ने किया है। भारत में भी जानकारी के लिए बोल दूं, मिहिर साहा इसने ये तैराकी की थी और सफलतापूर्वक इसको पार किया था। तो वापस आते हैं इंग्लैंड। इंग्लैंड के ठीक पड़ोस में जो मुख्य भूमि है, उस मुख्य भूमि में फ्रांस है। फ्रांस के बाजू में जर्मनी है और इस प्रकार वहाँ पर कई देश बने हुए हैं, England, France, Germany, Spain, Portugal आदि आदि। आपको इस बात को, इस जगह को बहुत अच्छी तरह समझ लेना है और ये देख लेना है कि इंग्लैंड की सीमा से निकटस्थ कौन सा देश है, कौन कौन से देश हैं। उसके बाद फ्रांस की सीमा से कौन कौन से देश जुड़े हुए हैं, फ्रांस के बाद जर्मनी की सीमा से कौन कौन से देश जुड़े हुए हैं, और रूस जिसे सोवियत फेडरेशन यहाँ कहा गया है, सोवियत फेडरेशन से यूरोप के कौन कौन से देश इनमें से जुड़े हुए हैं, किन की सीमाएं बिल्कुल पास हैं। जो फ्रांस और इंग्लैंड, जर्मनी, इनकी मैंने बात की, इनके और सोवियत फेडरेशन के बीच में कुछ अन्य देश हैं। ये देश कहलाते हैं पूर्वी यूरोप के हिस्सा, और फ्रांस, जर्मनी आदि कहलाते हैं पश्चिमी यूरोप का हिस्सा। यदि यूरोप के नक्शे को आप देखें तो इसमें पश्चिम के हिस्से में जो देश हैं वे कहलाएंगे पश्चिमी यूरोप, और पश्चिमी यूरोप के पहले और सोवियत फेडरेशन के बीच में जो देश हैं वे कहलाएंगे पूर्वी यूरोप। पूर्वी यूरोप का अर्थ बच्चों इस बात को समझ लें कि पूर्वी यूरोप का अर्थ ये नहीं है कि विश्व के पूर्व की ओर हम चले जाएं, नहीं, यूरोप में पश्चिम के पहले जो है वह पूर्वी यूरोप।
तो इस प्रकार उस पूर्वी यूरोप में कौन कौन से देश हैं? आप देखेंगे वहाँ पर बल्कान कंट्रीज़ आते हैं। बाल्कान, जैसा मैंने आगे बताऊँगा मैं, बाल्कान जो है वह एक क्षेत्र है, भौगोलिक क्षेत्र है। स्कैंडिनेविया एक भौगोलिक क्षेत्र है, किसी देश का नाम नहीं है। बाल्कान क्षेत्र में जो देश हैं उसके साथ कुछ अन्य देश भी जुड़े हुए हैं, जैसे Bulgaria, Poland, Romania, Czechoslovakia, Hungary, Czechoslovakia आदि आदि। तो ये जो देश हैं ये पूर्वी यूरोप का हिस्सा है और ये सोवियत संघ से सटे हुए हैं, सोवियत संघ से जुड़े हुए हैं। एक तरीके से पश्चिमी यूरोप और सोवियत यूरोप के बीच में ये देश आते हैं। ठीक, तो ये आपको मूलतः आप समझ गए अभी, सोवियत संघ, पश्चिमी यूरोप और उसके देश, पूर्वी यूरोप और उसके देश, और उसके साथ ही भारत को देखें वो कहाँ पर है। भारत की सीमा जो है वो ऊपर नेपाल और उसके ऊपर चीन, उसके बाद अफगानिस्तान से उसकी सीमा छूती है। भारत की सीमा पाकिस्तान से तो छूती ही है, ऊपर एक बहुत छोटा सा क्षेत्र है कश्मीर के पास जहां पर तीन चार देशों की सीमा भारत को छूती है, जिसमें अफगानिस्तान भी है, चीन भी है, नेपाल भी है, आदि आदि। ये सियाचिन वाला क्षेत्र कहलाता है जो बड़ा प्रसिद्ध है। सियाचिन सबसे ऊंचा युद्ध का क्षेत्र है भारत में, बल्कि विश्व में कहना चाहिए, तो वो सियाचिन के पास का क्षेत्र। अब इसके ऊपर यदि आप जाते हैं तो नक्शे में देखिए, थोड़ा जूम करके, तो आप पाएंगे किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, ऐसे स्थान नाम वाले कुछ देश हैं। जैसे अफगानिस्तान तो है ही, पाकिस्तान तो है ही, फिर उसके बाद किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान आदि आदि हैं, तुर्कमेनिस्तान आदि आदि ये देश वहाँ पर हैं। ये जो देश हैं ये पूर्व में सोवियत संघ का हिस्सा थे, यानी सोवियत संघ और बड़ा था, इस बात को आपको याद रखना है। सोवियत संघ 1990 से पूर्व और विशाल था, उससे भी विशाल जो अभी आप देख रहे हैं, इतना बड़ा। कल्पना करिए सोवियत संघ कितना बड़ा देश है। और यदि ठीक से थोड़ा और ध्यान से देखें और महाद्वीपीय दृष्टि से देखें तो आप पाएंगे कि एशिया में, एशिया महाद्वीप में भी रूस उतना ही फैला हुआ है जितना लगभग यूरोप महाद्वीप में। तो इस प्रकार ये एक ऐसा देश है जो एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीपों में बड़े विशाल रूप में फैला हुआ है। नीचे भारत नीचे है और बाजू में अफ्रीका आप देख रहे हैं। अफ्रीका बहुत सारे देशों का महाद्वीप है, छोटे-छोटे देशों का महाद्वीप है, जिस पर हमें विशेष चर्चा इस अध्याय में नहीं करनी है। ये हुआ एक हिस्सा। अब नक्शे के दूसरी ओर चलें और वह है कनाडा, यूएसए, यानी हम चलते हैं उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका की ओर। उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका की यदि बात करें तो देखिए जो हरा क्षेत्र है, नक्शे में जो हरा क्षेत्र दिखाई दे रहा है वह है अमेरिका, जिसे हम कहते हैं यूएसए। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं बताऊंगा जो सोवियत फेडरेशन लिखा हुआ है, ये उस समय जिस काल की हम चर्चा कर रहे हैं, जिस जो काल हमारे इस अध्याय का काल है, उस समय उसको यूएसएसआर कहते थे, यानी Union of Soviet Socialist Republic. मैं पुनः दोहरा दूं, Union of Soviet Socialist Republics, USSR. अब हम भी, अभी हम बात कर रहे हैं यूएसए की, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ये उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है उसका एक देश है। हम पूरे उत्तरी अमेरिका की बात नहीं कर रहे हैं, हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बात कर रहे हैं, जो उत्तरी अमेरिका का एक देश है। दूसरा महत्वपूर्ण देश यहाँ पर आता है कनाडा। कनाडा देखिए कितना बड़ा देश है, गुलाबी रंग में, और टापुओं की भरमार है। उत्तर की तरफ आप देखेंगे अमेरिका, उत्तरी अमेरिका में उत्तर की तरफ तो कितने टापू हैं, ये पूरा कनाडा कहलाता है। एक बड़ी रोचक चीज यहाँ पे आपको ध्यान रखनी होगी कि संयुक्त राज्य अमेरिका या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, वह हरे में दिखाया गया, हरे रंग में एक पट्टी के रूप में। कनाडा के पूर्व में एक और हरी पट्टी दी हुई है, वहां लिखा हुआ है अलास्का। तो आपको ये समझना है, याद रखना है कि अलास्का भी अमेरिका का ही हिस्सा है। वह अमेरिका यानी अमेरिका महाद्वीप का तो है ही, साथ ही संयुक्त राज्य अमेरिका नामक देश का एक हिस्सा है। और अलास्का और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच में कनाडा है। अंत में इस नक्शे पर जो जानकारी आपको जाननी है, जो काम की है, वह है नीचे देखिए एक मिर्ची नुमा शेप में दक्षिण अमेरिका है। दक्षिण अमेरिका में ब्राज़ील, अर्जेंटीना आदि आदि, मैक्सिको, ये सब देश आते हैं और ये इसमें से अर्जेंटीना और ब्राज़ील बहुत ही बड़े हैं आकार में। आप कल्पना कर सकते हैं कि ये कितने बड़े देश होंगे यदि आप इनको भारत से तुलना करो। देखिए, भारत सोवियत संघ के सामने तो मात्र एक छोटा सा क्षेत्र दिखाई देता है, जैसे कि यदि हम भारत के नक्शे में जगदलपुर या बस्तर के क्षेत्र को देखें तो ऐसा ही लगता है कि सोवियत संघ के सामने यह भारत बहुत ही छोटा दिखाई दे रहा है। और उसी प्रकार संयुक्त राज्य अमेरिका भी बहुत विशाल है, कनाडा तो विशाल दिख ही रहा है, और साथ ही ब्राज़ील, अर्जेंटीना और चाइना। चीन जो येलो में दिया हुआ, जो पीले रंग में दिया हुआ, ठीक भारत के ऊपर उसकी सीमा को लगभग छूता हुआ नेपाल के पास हिमालय पर्वत के उस तरफ़ जो है, उसकी विशालता भी आप देखिए। लेकिन रूस के सामने तो, सोवियत संघ के सामने तो बड़ा छोटा दिख रहा है वो भी, अदरवाइज अन्यथा चीन भी बहुत बड़ा देश है। सोवियत संघ की बात करें तो सोवियत संघ जो पूरा देश है वह सड़क मार्ग से और रेल मार्ग से पटा हुआ है। पूरा क्षेत्र जो है सड़क और रेल मार्ग से जुड़ा हुआ है। पूरे अंदरूनी इलाकों में पक्की सड़कें, चौड़ी सड़कें और रेलवे बनाई गई। दुनिया की सबसे लंबी रेल लाइन जो है, जिसका जिक्र हम आगे करेंगे, वह रेल लाइन भी सोवियत संघ में है, जो सोवियत संघ की राजधानी मॉस्को, जो वर्तमान में रूस की राजधानी है, मॉस्को से व्लादिवोस्टक, आप देखिए नक्शे में दिया होगा, व्लादिवोस्टक और मॉस्को इसको छूती है बहुत लंबी रेल लाइन। तो इस प्रकार नक्शे को एक बार अपने मन में बैठा लें। बहुत ही रोचक अध्ययन इसका है, इस विषय का। और ये जो काल है जिसकी हम बात करेंगे, दो ध्रुवीयता का अंत। मैं यहाँ बता दूँ कि दो ध्रुवीयता के अंत की बात 1990-91 की है, यानी आज से मात्र 30 वर्ष पहले की घटना है। लेकिन 30 वर्ष पहले जो घटना हुई, उस घटना की पृष्ठभूमि को समझने के लिए हमें थोड़ा और पीछे जाना होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं पृष्ठभूमि पर कि आखिर दो ध्रुवीयता, ये जो अंत शब्द है, ये अंत 1990-91 में जो हुआ, इसके पीछे क्या दास्तां है, इसके पीछे क्या कहानी है, इसके पीछे क्या इतिहास है।